नमस्कार दोस्तों मैं अखले स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चेनल AKB मीडिया में एक बार फिर से दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सुपरिश्टार अक्षे कुमार की ओव पांच फिल्में जो की पाकिस्तान में पूरी तरह से बेन कर दी गई थी और आपको पताएंगे दोस्तों क्या रिजन था जिसके कारण पाकिस्तानी सरकार ने इन फिल्मों को पाकिस्तान में दिखाने से मना किया था तो चलिए दोस्तों सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो तो दोस्तों सबसे बिल अगर बात करें नमबर पांच की तो नमबर पांच पर है 2012 में रिलिज हुई फिल्म खिलाडी 786 जियां दोस्तों खिलाडी 786 जिस फिल्म का म्यूजिक सूपर डूपर हिट था और इस फिल्म में अक्षिगुमार के साथ नजर आई थी आसीन और साथी साथी इस फिल्म में हमें इस हमेश रेसमिया भी देखने को मिले थे आपको बताते दोस्तों खिलाडी 786 फिल्म को तो इंडिया में काफी ज़्यादा पसंद किया था लेकिन इस फिल्म को पाकिस्तान में पूरी तरह से बेन कर दिया गया था यानि कि फिल्म के न तो वहाँ पोश्टर लगाने दिये गये ना तो फिल्म के प्रोमो रिलिज उसको ये फिल्म में इस्तमाल नहीं कर सकते जिसके चलते दोस्तों इस फिल्म को पाकिस्तान में बेन कर दिया गया था वही दोस्तों बात करें नंबर चार की तो नंबर चार पर है 2015 में आई इस पाई थ्रिलर फिल्म बेबी जिया दोस्तो नीरच पांडे के डारेक्सन में बनी बेबी फिल्म जिस फिल्म में अक्ष्यकुमार के साथ आनुपम खेर और तापसी पनु नजर आय थे आपको बता दे दोस्तो इस फिल्म को इंडिया में काफी जादा पसंद किया थो और ये फिल्म बोक्स ओफिस पर रही थी ब्लोकबश्टर लेकिन दोस्तो फिल्म की कहानी आधारित थी आतंकवाद पे और इस फिल्म में आतंकवादियों का कही न कही लिंक पाकिस्तान से दिखाया गया था जिसके तलते दोस्तो पाकिस्तानी गोर्मेंट ने बेबी फिल्म को पाकिस्तान में पूरी तरह से बेन कर दिया थो और इस फिल्म को आज तक भी पाकिस्तान के किसी भी टेवी चैनल तक पे भी नहीं दिखाने दिया जाता है वही दोस्तों बात करें नंबर 3 की तो नंबर 3 पर है 2017 में अक्षे कुमार की फिल्म जोले लिल बी 2 जिस फिल्म में नजर आये थे अक्षे कुमार के साथ में सोरप सुकला और हुमा कुरेसी आपको बता दे दोस्तों फिल्म तो विससे कोमेडी मूवी थी लेकिन इस फिल्म म फिल्म के अंदर कस्मीर की बात क्यों की गई जिया दोस्तों फिल्म में सिर्फ कस्मीर का एक छोटा सा सीन था जिसकी वज़े से ही पाकिस्तानी गुर्मेंट ने इस फिल्म को पूरी तरह से बेन कर दिया वही दोस्तों बात करें नमबर दो की तो नमबर दो पर है दो हजार अठ्रे में यही फिल्म पेड में जिया दोस्तों इस फिल्म को इतने सारे आवार्ट मिले हैं और इस फिल्म के लिए अक्षे कुमार की तारीफ पूरी दुनिया में की जाती है क्योंकि दोस्तों फिल्म का जो टोपिक था वो काफी सेंसेटिव था और फिल्म को काफी की गई थी क्योंकि दोस्तों पेड जैसी एक कहानी के लेकर फिल्म बनाना हर किसी के बास की बात नहीं होती लेकिन दोस्तों यहां पर अक्षे कुमार ने पेड में जैसी एक सांधार फिल्म बने थी जिस फिल्म में उनके साथ में हमें सोनम कपूर भी देखने को मिली थी में नहीं दिखा सकते जिया दोस्तों ये काफी चोटी सोचे कि पेड और पिरियेट को लेकर अगर फिल्म बने तो उस फिल्म को पाकिस्तान में नहीं रिलिज होने दिया जिसके चलते दोस्तों अक्षिकुमार की चोथी फिल्म थी जिसे पाकिस्तान में पूरी तरीके से बे इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर 200 करोड से भी जादा की कमई इंडिया मार्केट में की थी और फिल्म का वर्ल्ड वाइट कलेक्शन तो लगभग 300 करोड रुपे था आपको बता दे दोस्तों अक्षे कुमार की फिल्म मिसन मंगल में उनके साथ विद्या पालन, सोनाक्षे स सर्मन जूसी, नित्या मिनन और भी बहुत सारे कलाकार देखने को मिले थे अब आपको बता दू दोस्तों फिल्म की कहानी में तो कोई खराबी नहीं थी जिसकी वज़े से इस फिल्म को पाकिस्तान गोर्मेंड बेन करे लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि जिस समय पे मिसन इसके चलते दोस्तों अक्षेकुमार की फिल्म मिसन मंगल भी पाकिस्तान में नहीं रिलिज हो पाई तो ये थी अक्षेकुमार की वो पाच फिल्में जिने आज तक पाकिस्तान में कभी नहीं दिखाया गया हलागे दोस्तों अगर आपने अक्षेकुमार की इन पांचों फिल्मों को देखा तो इसमें से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है खिलाडी 786, बेबी, जोले लिलबी 2, पेडमेन या मिसन मंगल अपनी फेवरेट फिल्म का नाम हमें कमेंट करके जरूर बताए और हमारे इस चैनल एके भी मिडिया को सब्सक्राइब करना ना भूले